अब बात करेंगे बिहार हिंसा की। बिहार जल रहा है, बिहार जलने के साथ साथ सियासत भी तेज हो गई है, क्योंकि जिस तरह से सीएम नीतीश कह रहे हैं कि इस पूरे मामले में बीजेपी का हाथ है, जानबूझकर गड़बड़ी की गई। अगर आज के दिन की बात करें, बिहार विधानसभा में जमकर हंगामा हुआ, बीजेपी नेताओं ने हंगामा किया है आज बिहार विधानसभा में, क्योंकि इस हिंसा को लेकर आज ये मांग, ये गूंज उठी। एक तरफ महागठबंधन की सरकार ये कह रही है कि इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं बीजेपी का हाथ है, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी इस पूरे मामले को लेकर हंगामा करती हुई नजर आई। आपको ये भी बता दें कि देखिए, जिस तरह से आज इस पूरे मामले में शोर शराबा हुआ, हो हल्ला हुआ, सीएम नीतीश से सवाल किया गया कि क्या वो नालंदा जाएंगे, क्योंकि उनका गृह जिला है। ऐसे में नीतीश कुमार जो है उन्होंने स्पष्ट तौर पर तो नहीं कहा कि वो नालंदा जाएंगे, कह रहे नालंदा तो हम जाते रहते हैं। सुनवा देते हैं आपको कि नीतीश कुमार ने क्या कुछ कहा है।
एक एक घर में जा जा करके देख रहा है, तो कुछ दिन के बाद आप लोगों को पता चलेगा। ये जानबूझ करके जानते हैं ना, ये सब किया गया। एक जगह जिनको जाना था जानबूझ करके वहां करवाया है, और दूसरा जगह बिहार शरीफ है, समझ गए? बिहार शरीफ नामकरण किसने किया है? बिहार था, पूरे राज्य का नाम बिहार और उस जगह का नाम बिहार, और उसको हम ही किए बिहार शरीफ। आप जरा जान लीजिए, भूलिए मत। तो उस बिहार शरीफ में जो धंधा करने का कोशिश कोई किया है, ये सब पता चलेगा कुछ दिन के बाद। एम I am क्या चीज है? वो बिल्कुल जो केंद्र में है रूलिंग, उन्हीं का वो एजेंट है, समझ गए कि नहीं? अब उसको दे दिए हैं। अब कितना छपता है बोलिए आप, जरा बताइए कि जिन जिन पार्टियों के बड़ी संख्या में एम पी हैं उनका कोई न्यूज छपता है? आप बोलिए इसका कितना न्यूज छपता है देश भर में, आप जरा बताइए। तो इसी से पता चल जाता है कि एजेंट किसका है, कहाँ न्यूज छपता है, कहाँ का रहने वाला है, और यहाँ क्या उनका है, कुछ है। तो ये तो बाजाबता उनके खास है। और जानबूझ करके कहा कि कुछ हम लोगों पर भी बोलते रहो हल्का फुल्का, लेकिन बाद में वही है। अब पता नहीं बेचारे सुशील मोदी तो को तो बोलना ही ना है, उसको कौन उपाय है, उसको उपाय न बोलेगा तो पटिए से निकाल देगा उसको, तो क्या करेगा, उसको तो बोलना ही ना जी।
सर विपक्षी एकता के लिए कब निकलने वाले हैं सर? सर विपक्षी एकता के लिए सर विपक्षी एकता के लिए कब?
और दो लोग है समझ लीजिए, एक राज कर रहा है और दूसरा उसके साथ उसका एक है एजेंट है, और वो मिलकर के ये सब इधर उधर कर रहा है, समझ गए ना।
तो सीएम नीतीश कुमार को आपने सुना, उन्होंने कहा साजिश के तहत यह हिंसा की गई है, लेकिन बीजेपी नेता विजय सिन्हा ने क्या कुछ कहा है, अब ये सुनिए।
आज सदन के अंदर जब हम लोग बिहार शरीफ, नालंदा, सासाराम, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, गया का मामला उठाया और तुष्टिकरण की राजनीति में एक पक्षीय कार्रवाई हिंदुओं पर, उसी पर उसी का लूट हुआ, उसी का पत्थर बरसा, उसी की हत्या हुई और उसी के परिवार को पकड़ करके एफ I R करके अंदर कर रहे हैं। एक भी जवाब नहीं दिए। मंत्री इजराइल मंसूरी पर एफ I R तक नहीं किया गया। और जब ये प्रश्न हम लोग उठाए तो सत्ता पक्ष के लोगों का और संसदीय कार्य मंत्री वो ज्ञान बखार रहे थे, गोल गोल जवाब दे करके वो घुमा रहे थे। हमने कहा, हमारे सदस्यों ने कहा कि मुख्यमंत्री जवाब दे। मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री सदन के अंदर आना आते नहीं है।
तो विजय सिन्हा को आपने सुना। कुल मिलाकर देखिए, सरकार की तरफ से एक तरफ कहा जा रहा है कि इस पूरे मामले में प्रशासन अपना काम कर रहा है, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आखिर सरकार कितनी सख्त है, क्योंकि हिंसा कई दिनों तक हुई और कई अलग अलग जगहों पर जो है वो उपद्रव हमने देखा। इसके साथ ही साथ ये भी देखा कि कितना नुकसान जो है बिहार को हुआ है। अब ऐसे में बिहार दंगों पर सरकार का एक्शन क्या कुछ हुआ? बिहार शरीफ हिंसा की एस I T अब इस पूरे मामले की जांच करेगी। साथ ही साथ डी एस पी के नेतृत्व में एस I T का गठन किया गया है, क्योंकि अब ये पूरा मामला एस I T के हवाले हो गया। पुलिस ने अब तक एक सौ तिहत्तर लोगों को गिरफ्तार किया है। इस पूरे मामले में जो उपद्रवी हैं उनकी गिरफ्तारी हुई है। घुड़सवार और फौजी दस्ता का प्रभावित क्षेत्रों में गश्त चल रहा है। फ्लैग मार्च भी पुलिस की तरफ से किया गया। इससे पहले बिहार शरीफ में एक सौ चार स्थानों पर दंड अधिकारी तैनात किए गए हैं। नालंदा हिंसा मामले में तीन प्राथमिकी, इसके अलावा तैंतालीस गिरफ्तारी और सत्तर नामजद हैं। साथ ही साथ सी सी टी वी और वायरल वीडियो के आधार पर भी जांच की जा रही है। उन उपद्रवियों को ढूंढा जा रहा है, उपद्रव मचाने वालों को चिन्हित कर गिरफ्तार किया जा रहा है। कल एक शख्स जो कि हाथ में पिस्टल लिए हुआ था, उसका वीडियो भी वायरल हुआ था। हिंसा के आरोपियों के घर की अब कुर्की होगी, डी एम ने कहा है। तो क्या ये समझे कि जिस तरह से ये पूरी कार्रवाई हुई है, क्या योगी मॉडल को अपनाने की कोशिश की जा रही है? हालांकि सरकार तो ये नहीं कहेगी, लेकिन बी जे पी के सुर ये जरूर सुनाई देने रहे, देने लगे हैं कि कहीं ना कहीं योगी मॉडल के तहत कार्रवाई की जा रही है। सागर।
देखिए बिल्कुल तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, हमारे सहयोगी भी लगातार नजर बना रहे हैं कि आखिर बिहार के कैसे हालात हैं। सहयोगी राजीव लाइव जुड़ गए हैं पूरी जानकारी के साथ। राजीव, ताजा अपडेट क्या है, क्योंकि आज के दिन सदन में भी जमकर हंगामा देखा गया, तीखी नोकझोंक हमने देखी है सदन में। राजीव।
जी बिल्कुल, सदन में इसको लेकर के जमकर बवाल हुआ है, जमकर हंगामा हुआ है, पक्ष विपक्ष में तीखी नोकझोंक हुई है।
जी।
लेकिन जो ताजा हालात हैं वो हम वहीं पे आगे रुकते हैं कि अभी भी जो हालात हैं वो ऐसा कहा जा रहा है कि धीरे धीरे पटरी पे लौट रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि इस पे काबू पाने में प्रशासन को, शासन को इतना समय क्यों लग गया? ये अहम सवाल है जो प्रशासन को पब्लिक के बीच में आके देना होगा। सरकार ये कह रही है कि हम हंगामा रोकने के लिए वो तमाम जरूरी एहतियात कर किए हैं, आ, किए थे, लेकिन बावजूद इसके वहां पे बवाल हुआ। सासाराम में बवाल हुआ, बिहार शरीफ में बवाल हुआ और ये बवाल लगभग चार पांच दिनों से चल रहा है। अभी भी वहां इंटरनेट सेवा ठीक से काम नहीं कर रहा है। तो कहीं ना कहीं सरकार की भूमिका इसमें, सरकार की जो तैयारियों की भूमिका है वो कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में है। तो ये कह नहीं सकते हैं कि अभी सब कुछ हालात जो है सामान्य हुआ है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि अब चूंकि पुलिस की टुकड़ियां वहां पर तैनात की गई हैं, तमाम तरह के एफ I R किए गए हैं, एस I T का गठन कर दिया गया है, तो जाहिर तौर पर वहां पे कार्रवाइयां चल रही हैं और उस कार्रवाई के तहत वहां के जो हिंसा हुआ है।
ऐसे में राजीव, क्योंकि बिहार को इन चार पांच दिनों में काफी नुकसान हुआ, ऐसा नहीं लगता कि सरकार की तरफ से देरी से कार्रवाई की जा रही है? एस I T का गठन अब जाकर किया, जबकि शुरुआती दिन में ही कर देनी चाहिए। फिलहाल चलिए एस I T का गठन भी हुआ, लेकिन अब आगे क्या और कार्रवाई होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि सरकार कह रही है कि पूरे मामले में प्रशासन ने नजर बनाया है और जो भी बक, जो भी दोषी है उसे बख्शा नहीं जाएगा, सख्त कार्रवाई होगी।
नहीं, देखिए यही बड़ा सवाल है कि जब सरकार यह कह रही है कि इस पे पूरी तैनाती थी और पूरी नजर रखी गई थी, तो फिर ये हंगामा क्यों हुआ, क्यों उपद्रव हुआ, क्यों लोगों को नुकसान झेलना पड़ा, क्यों बिहार शरीफ में एक बच्चे की मौत हो गई, क्यों गोलीबारी हुई, क्यों पत्थरबाजी हुई? तो ये तमाम तरह के सवाल हैं। ये प्रशासन की जो तैयारियां हैं उस पर निश्चित तौर पर ये सवाल खड़ा होता है और निश्चित तौर पर ये सरकार की विफलता है, इससे सरकार मुंह नहीं मोड़ सकती है। अब जिम्मेदारियों की बात करें तो जहां पक्ष को जो सरकार को जो करनी चाहिए तो वो नहीं की है, जिसके चलते ये हंगामा हो।
जी बिल्कुल, देखिए राजीव, इसीलिए तो जमकर इस समय विपक्ष आरोप भी लगा रहा है कि सरकार का रवैया बहुत ढीला दिखाई दिया है। शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए राजीव। लेकिन सियासी घमासान का दौर भी जारी है पूरे मामले को लेकर, किस तरह से ये घमासान हो रहा है बिहार में वो भी हम आपको दिखाते हैं, क्योंकि बीजेपी जमकर हमलावर, बिहार में जानबूझकर हिंसा कराई गई। बिहार के CM NItish Kumar ये कह रहे हैं, मुख्यमंत्री जी से हालात जब संभाल में नहीं आए तो कह रहे हैं कि ये सब कुछ साजिश के तहत किया गया, कुछ लोग इधर उधर करने में लगे, जल्द ही सच सामने आएगा। नहीं तो
अब ऐसे में बीजेपी नेता विजय सिन्हा ने कहा ताजिया पर कोई पत्थर नहीं बरसाता, ये विजय सिन्हा की तरफ से कहना है। गिरिराज सिंह ने कहा नीतीश बिहार को पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। तो तमाम प्रतिक्रियाएं भी हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए गिरिराज सिंह ने कहा हिंदुओं पर हमला बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है।
लेकिन नीतीश कुमार मस्जिद में अपना ऑफिस खोलने, ये भी कह गिरिराज सिंह। तो किस तरह से बीजेपी के नेता, जेडीयू के नेता एक दूसरे पर हमलावर हैं, ओवैसी साहब ने भी इसी बात की जिक्र की है।